हेलो स्टूडेंट्स, हम जो चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं वो है permutations and combinations, और आज हम उसका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को पकड़ के रखे हुए हैं, वो है LETTERS AND ENVELOPES PROBLEMS। ठीक है, तो इस टॉपिक के अंडर हम इन फाइव पॉइंट्स पर डिस्कशन करने वाले हैं। पहला जो पॉइंट है हमारे पास वो है Derangements, इसका मतलब जानेंगे। दूसरा हमने जो टॉपिक इसमें रखा है कि number of ways to put two letters in two addressed envelopes so that all are in wrong envelopes, ये हमारे पास बी पार्ट है। सी पार्ट है number of ways to put three letters in three addressed envelopes so that all are in wrong envelopes. अगला है number of ways to put four letters in four addressed envelopes so that all are in wrong envelopes. इसी तरीके से हमारा फिफ्थ पॉइंट है यहाँ पर number of ways to put five letters in five addressed envelopes so that all are in wrong envelopes. ये जो लेटर्स और envelopes के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो यहाँ पर मैंने चार प्रॉब्लम्स आपको दे रखी हैं बी से लेकर ई तक में, दिखने में तो ये सारे के प्रॉब्लम एक जैसे ही दिख रहे हैं, लेकिन हर प्रॉब्लम का अपने नेक्स्ट वाले प्रॉब्लम से एक लिंकअप है, इसीलिए हम बारी-बारी से इन सबको डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, तो इसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये Derangements। Derangements क्या होता है? तो बच्चों Derangements का मतलब क्या होता है कि एक एग्जाम्पल हम देख लेते हैं और उस एग्जाम्पल के बेसिस पे हम समझते हैं कि Derangements का मतलब क्या होता है। कि जैसे हमारे पास ये कुछ लेटर्स हैं, ऐसे ही मैंने एग्जाम्पल ले लिया, ये लेटर वन मान लिया, इसको letter two, this one is letter three and letter four, और हर लेटर का अपना envelope है। लेटर वन का envelope ई वन है, लेटर टू का envelope ई टू है, लेटर थ्री का envelope ई थ्री है और लेटर फोर का envelope ई फोर है। ठीक है, तो मैं आपको Derangements का मतलब समझा रहा हूं। तो ये जितने भी लेटर्स हैं इनको हम इन envelopes में पुट करते हैं, इन envelopes में इसमें रख देते हैं। इस तरीके से रखते हैं कि कोई भी लेटर अपने कॉरस्पॉन्डिंग envelopes में ना जाए। जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दिखाता हूं कि मान लेते हैं कि ये जो एल वन लेटर है इसको मैं यहां पर रख देता हूं, एल टू सॉरी, इस एल टू लेटर को मैं ई वन envelope में रख देता हूं, इस एल वन को इसमें रख देता हूं, ठीक है, इस एल फोर को इस envelope में रख लेता हूं, और इस एल थ्री को इस वाले envelope में रख देता हूँ। तो आप देखें कि एल टू ई वन में आ गया है, L one letter E two में आ गया है, एल फोर ई थ्री में और एल थ्री ई फोर में। तो कोई भी लेटर अपने कॉरस्पॉन्डिंग envelopes में नहीं आया है। इस तरह के अरेंजमेंट्स को हम कहते हैं Derangements. तो इस तरह के एक ही डीरेंजमेंट नहीं होगा, इस तरह के कई सारे आप Derangements यहाँ पर दिखा सकते हो। तो इसका एक डायरेक्टली फॉर्मूला है, अगर क्वेश्चन आए तो उसमें आप इस फॉर्मूले को डायरेक्टली आप यूज कर सकते हो। ये फॉर्मूला है n factorial one minus one over one factorial plus one over two factorial minus one over three factorial plus one over four factorial minus one over five factorial plus इस तरीके से माइनस वन की power n multiply one over n factorial. तो ये एक फॉर्मूला है हमारे पास Derangements का। तो अगर आपके पास four letters four envelopes problem है तो ये जो फॉर्मूला है सिर्फ वन ओवर फोर फैक्टोरियल तक लिखा जाएगा। अगर फाइव लेटर्स और फाइव envelopes की प्रॉब्लम होगी तो ये जो फॉर्मूला है वन ओवर फाइव फैक्टोरियल तक लिखा जाएगा, आगे नहीं लिखा जाएगा। मतलब यहाँ से फिर ये ब्रैकेट इस तरह से क्लोज हो जाएगा। तो इस फॉर्मूले की मदद से आप ये फाइंड कर सकते हो आसानी से कि ऐसे कितने वेज हैं कि इन फोर लेटर्स को इन envelopes में रखा जाए और कोई भी लेटर सही envelope में ना रखा गया हो, मतलब हर लेटर को रॉन्ग envelope में आपने रखा हो। तो इसी अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, Derangements, जिसका हमारे पास ये डायरेक्ट फॉर्मूला है। तो आप डायरेक्ट फॉर्मूले के बेसिस पे भी Derangements निकाल सकते हो। तो बच्चों ये जो हमारा ये लेटर्स और envelopes प्रॉब्लम था उसमें सबसे ज़्यादा पहला पॉइंट था हमें Derangements, ये हमने डिस्कस कर लिया, इसका हमने फॉर्मूला डिस्कस कर लिया। अब हमारे पास जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि number of ways to put two letters in two addressed envelopes so that all are in wrong envelope. अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? ये डीरेंजमेंट जो मैंने आपको समझाया और जो फॉर्मूला मैंने यहाँ समझाया वो फॉर्मूला इन सब के लिए लग सकता है और डायरेक्टली आपका आंसर भी आ जाएगा। पर मैं आपको फॉर्मूले के बेसिस पर ना समझाकर मेथड क्या इसके पीछे है वो समझाने वाला हूं। तो आइए बच्चों देखते हैं इस बी प्रॉब्लम को। बी प्रॉब्लम में आपके पास क्या कहा है, मैं इसमें क्या करता हूँ, वही दो लेटर बना लेता हूँ, एक लेटर एल वन और एक यहाँ पर मैंने एल टू बना लिया लेटर। एल वन लेटर का जो कॉरस्पॉन्डिंग इन्वलप है इसको मैंने मान लिया ई वन, और एल टू लेटर का जो कॉरस्पॉन्डिंग इन्वलप है उसको मैंने मान लिया ई टू। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि दो लेटर्स को दो इन्वलप्स में किस तरीके से रखेंगे ताकि सारे के सारे लेटर्स रॉन्ग इन्वलप में रखे गए हों। क्योंकि दो लेटर्स दो इन्वलप की प्रॉब्लम है तो ये तो आसानी से आप बिना कोई फॉर्मूले के ही सॉल्व कर सकेंगे, लेकिन मैं यहाँ आपको फॉर्मूले से ही बताऊंगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास जो दो लेटर्स हैं इनको जब इन दो इन्वलप्स में रखने हैं तो हमारे पास टोटल अरेंजमेंट्स क्या होंगी। दो लेटर्स को दो इन्वलप्स में रखना है तो टोटल अरेंजमेंट्स हमारे पास होंगी टू फैक्टोरियल, ठीक है, ये ध्यान रखना। तीन लेटर्स को तीन इन्वलप्स में रखना होगा तो होगा थ्री फैक्टोरियल। फोर इन्वलप्स को फोर, सॉरी, फोर लेटर्स को फोर इन्वलप्स में रखना होगा तो क्या होगा, फोर फैक्टोरियल, इस तरीके से। अब हमने ये जो लिखा है इसका मतलब आपको पता होना चाहिए। इसका मतलब है total arrangements which can be possible if you put these two letters in these two envelopes. इसमें हर तरह के कंडीशंस आएंगे, इसमें हर तरह का अरेंजमेंट आएगा, ठीक है। अब हमें फाइंड क्या करना है कि नंबर ऑफ वेज, हमें वो तरीके फाइंड करने हैं जिस तरीके से ये दोनों ही लेटर रॉन्ग इन्वलप्स में रखे गए हों, कोई भी लेटर अपने करेक्ट इन्वलप में ना हो। तो सबसे पहले आप निकालेंगे टोटल अरेंजमेंट्स। इन दोनों लेटर्स को इन दो इन्वलप्स में रखने के टोटल कितने तरीके हैं, टू फैक्टोरियल। अब आपको पता है कि इन दोनों लेटर्स को अपने करेक्ट इन्वलप में रखने का हमारे पास सिर्फ एक ही तरीका है। मतलब एक तरीका हमारे पास ऐसा है, सिर्फ और सिर्फ एक तरीका ऐसा है जिससे ये दोनों लेटर अपने ही कॉरस्पॉन्डिंग इन्वलप्स में आ जाएं। तो हम यहां पर लिख लेते हैं वन, ठीक है, हम यहां लिख लेते हैं वन, ठीक हो गया। टू फैक्टोरियल है सारे के सारे अरेंजमेंट्स जितने पॉसिबल हैं, उसमें से मैं वन को माइनस कर देता हूं। वन क्या है कि दोनों लेटर्स अपने ही एग्जैक्टली जो इन्वलप्स हैं प्रोवाइड कर रखे उसी में आ जाए, तो एक ही तरीका हो सकता है। माइनस, हम हर चीज माइनस करेंगे इसमें से ताकि जो रिक्वायर्ड चीज है वो निकल जाए। माइनस, इसके बाद क्या करने वाले हैं, इसके बाद हम यहां पर माइनस करने वाले हैं किसको, हम ये ले लेते हैं कि एक लेटर अपने करेक्ट इन्वलप में हो, इस क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, एक लेटर अपने करेक्ट इन्वलप में हो और दूसरा लेटर रॉन्ग इन्वलप में हो।
इसको माइनस करने वाले हैं। क्या ऐसा पॉसिबल है? ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि अगर एल वन को ई वन में रखा जाए तो फिर एल टू ई टू में ही होगा, तो एल टू भी अपने सही इनवलप में होगा। तो इस तरह का कोई भी तरीका यहां पर नहीं है, तो ये जीरो तरीका हमारे पास हो जाएगा। टू फैक्टोरियल होता है two minus one equal to one. तो ये हमारे पास जो आंसर आया है ये इंपॉर्टेंट है। तो हमारे पास एक तरीका ऐसा है, हमारे पास एक ही तरीका ऐसा है जिसमें दोनों के दोनों लेटर्स रॉन्ग इनवलप्स में रखे जा सकते हों। बच्चों क्वेश्चन छोटा ही था, उसका सोल्यूशन भी छोटा था, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा टाइम लिया, उसका कारण अभी आपको समझ में आ जाएगा। ये आंसर आप याद रखेंगे। ये वन क्या है, दो लेटर्स को दो इनवलप्स में किस तरीके से रखें ताकि दोनों के दोनों गलत इनवलप्स में आ जाएं। ठीक है, दो लेटर्स को रॉन्ग इनवलप्स में कैसे रखें, उसके सिर्फ एक ही तरीका हमारे पास है, ये तरीका आप याद रख लें। अब आते हैं हमारे पास जो सी, हमारे पास जो सी इसमें पार्ट है उसमें आते हैं और उसको डिस्कस करते हैं क्या है। सी में हमारे पास है number of ways to put three letters in three addressed envelopes so that all are in wrong envelopes. ठीक है, अब इसको समझने के लिए फिर से हम वही काम करते हैं। इस बार हमारे पास तीन लेटर हैं, लेटर वन, लेटर टू, ये लेटर थ्री, और इनके कॉरस्पॉन्डिंग इन्वलप्स, ये मान लिया मैंने ई वन, ये मान लिया मैंने ई टू और ये मान लिया मैंने ई थ्री। हम कर क्या रहे हैं, हम वो तरीके निकाले हैं जो पॉसिबल हो सकते हैं इन कंडीशंस में कि सारे के सारे लेटर्स रॉन्ग इन्वलप्स में रखे जाएं। हम यही निकाल रहे हैं सिर्फ यहां। तो इसको करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसे यहां पर किया था, इन तीन लेटर्स को इन तीन इन्वलप्स में कितने तरीके से रखे जा सकते हैं, उतने तरीके से जितने तरीके से इनका अरेंजमेंट हो सकता है, जो कि हो गया थ्री फैक्टोरियल। समझ में आ गया होगा इतना, ये हमने लिख लिया। थ्री फैक्टोरियल का मतलब सारे के सारे तरीके जिससे ये लेटर्स इन इन्वलप्स के अंदर अरेंज किए जा सकते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब हमें इसमें से माइनस करना है। क्या क्या चीज़ माइनस करनी है? हमें पता है कि ये सारे के सारे लेटर्स अपने सही इन्वलप में, अपने कॉरस्पॉन्डिंग इन्वलप्स में बिठा दिए जाएं, तो ऐसे कितने तरीके हैं हमारे पास? तो ऑब्वियसली ऐसे सिर्फ एक ही तरीका पॉसिबल है, तो इसमें से मैं वन को माइनस कर दे रहा हूं, एक ही कर दिया हमने। ठीक है। अच्छा, अब अगला मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं माइनस करूंगा अब मैं क्या करता हूं कि तीन लेटर्स में से, ठीक है, एक लेटर चूज करता हूं और उसको उसके करेक्ट envelope में बिठा देता हूं। ठीक हो गया, ध्यान से सुनना मैंने क्या कहा। तीन लेटर्स हैं तो मैं तीन लेटर्स में से एक लेटर चूज करता हूं और उसको इसके करेक्ट envelope में बिठा देता हूं। मतलब यहां मल्टीप्लाई जब मैं वन करूंगा, इसका मतलब है चूज करना, इस वन का मतलब है उसको उसके envelope में बिठा देना, जो कि एक ही तरीके से बिठा सकते हो। मल्टीप्लाई, यहां तक समझ में आ गया होगा आपको। बार बार मैं इस चीज को तो लिखूंगा नहीं, फिर से बता देता हूं। थ्री फैक्टोरियल का मतलब है इन तीनों लेटर्स को इन तीन कॉरस्पॉन्ड इन तीन envelopes में बिठाने के टोटल तरीके। इस टोटल तरीके में से एक तरीका तो आपका मैंने माइनस कर दिया, जो ये बताता है कि तीनों के तीनों लेटर्स अपने कॉरस्पॉन्डिंग envelopes में बिठा दिए जाएं, ऐसे सिर्फ एक ही तरीका है। माइनस, अब मैं क्या कर रहा हूं, तीन लेटर्स में से एक लेटर को चूज किया और उसको बिल्कुल सही जगह पर रखा, मतलब अपने ही envelope में रख दिया। ठीक है, रखने का तरीका एक लिख दिया मैंने, और बाकी दो लेटर्स गलत envelope में बैठ जाएं। ध्यान रखना, तीन लेटर में से एक लेटर चूज करके उसके सही envelope में उसको रखा और बाकी बचे दोनों लेटर्स को गलत envelopes में रखा जाए। इसके तरीके कितने हैं, ऊपर मैंने बताया था एक, दो लेटर्स को दो envelopes में गलत तरीके से रखने के हमारे पास एक ही तरीका है। तो यहां पर मैंने ये वन से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूं, ये मैंने पिंक स्केच से मल्टीप्लाई कर दिखा दिया ताकि आपको समझ में आ जाए अंतर। ठीक हो गया, ये समझ में आ गया। माइनस, अब तीन लेटर्स में से मैं दो चूज करूंगा, ठीक है, तीन लेटर्स में से दो चूज करूंगा और उनको उनके कॉरस्पॉन्डिंग envelopes में रख दूं। इसके तरीके कितने होंगे, वन मल्टीप्लाई, और जो तीसरा लेटर है उसको गलत envelope में रख दूं। तो आपको पता है कि तीसरे लेटर को गलत envelope में रख ही नहीं सकते जब आपने स्टार्टिंग के दो लेटर्स को सही envelope में रख दिया है। तो उसके तरीके कितने होंगे, जीरो। समझ में आ गया होगा। तो अब इसको हम सॉल्व करते हैं। थ्री फैक्टोरियल का मतलब हो गया six minus one, three C one का मतलब हो गया थ्री, इसको सॉल्व कर दो टू। इस टू का मतलब क्या है, इस टू का मतलब है जब आप तीन लेटर्स को तीन envelopes में रख रहे हो तो आपके पास सिर्फ दो ही तरीके ऐसे हैं जिसमें ये सारे के सारे लेटर्स गलत envelope में रखे गए होंगे, मतलब कोई भी लेटर सही envelope में नहीं होगा। ये मतलब है इस टू आंसर का यहां पर। तो बच्चों ये समझ में आ गया होगा। अब ये आंसर भी आपको ध्यान में रखना है और ये वाला आंसर भी ध्यान रखना है, ये एक ध्यान रखना है और टू ध्यान रखना है। अब हम आते हैं हमारे पास जो हमारे पास अगला है वो है डी।
Number of ways to put four letters in four addressed envelopes so that all are in wrong envelopes. अब यहाँ पर चार लेटर और चार envelopes की बारी आ गई है। डी यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक डायग्राम बना हुआ था, बनाया हुआ था सबसे पहले, इसी में समझा देता हूँ। ये डी पार्ट। अब सबसे पहले चार लेटर्स को चार envelopes में रखने के टोटल तरीके कितने हमारे पास, फोर फैक्टोरियल। ठीक है, फोर फैक्टोरियल का मतलब चार लेटर्स को चार envelopes में रखने के टोटल तरीके। तो ये टोटल तरीके में सब तरह के तरीके आ जाएंगे, सब सारे वेज आ जाएंगे। अब आपको पता है इन फोर लेटर्स को फोर envelopes में अगर हम रख रहे हैं तो हमारे पास एक ही वे ऐसा होगा जब सारे के सारे लेटर अपने सही envelope में रखे गए हों। तो इसमें से मैं वन को माइनस कर दे रहा हूं, ठीक हो गया। अब, अब माइनस करूंगा। अब मैं क्या करता हूं, एक लेटर को अपने करेक्ट envelope में रखता हूं और बाकी सबको गलत में। फिर मैं करूंगा कि दो लेटर्स को अपने सही envelope में रखूंगा, बाकी दो को गलत में। फिर मैं क्या करूंगा, तीन लेटर्स को सही envelope में रखूंगा और बाकी एक को गलत में। ये प्रोसेस अपनाऊंगा। तो चार लेटर्स में से मैं एक लेटर को चुनता हूं और उसको उसके सही envelope में रखता हूं, जिसका तरीका एक ही होगा। चार में से एक चूज किया और उसको उसके सही प्लेस पे रखा, उसके कॉरस्पॉन्डिंग envelope में रखा, जिसका तरीका एक ही होगा। मल्टीप्लाई, बचे कितने, चार में से एक चूज किए तो बचे कितने, तीन बचे। तो बच, बाकी बचे तीन को गलत envelopes में रखने का हमारे पास तरीका कितना है, बताया था तीन envelope, तीन लेटर्स को तीन envelopes में, तीनों की तीनों गलत envelopes में रखने के हमारे पास सिर्फ दो ही तरीके हैं। तो मैं वन के साथ टू को मल्टीप्लाई कर दे रहा हूं, अलग स्केच से लिखा ताकि आपको इसका मतलब समझ में आए। माइनस, अब मैं क्या करता हूं, चार लेटर्स में से दो लेटर्स को चूज करता हूं और उनके कॉरस्पॉन्डिंग envelopes में रखता हूं। तो ध्यान रखना, दो लेटर्स को उनके एग्जैक्ट envelope में रखने का हमारे पास सिर्फ एक ही तरीका होगा, ठीक है, मल्टीप्लाई। और बाकी बचे जो दो लेटर्स हैं, बाकी बचे दो लेटर्स को गलत envelope में रखने का हमारे पास कितने तरीके होगा, एक। तो इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, वन हो गया। इसके बाद माइनस फोर सी टू हो गया। अब चार लेटर्स में से तीन लेटर्स को चुनूंगा और उन तीनों को तीनों को उनके सही envelope में रखूंगा, जिसका एक ही तरीका होगा। मल्टीप्लाई, बाकी बचा चौथा लेटर जो लास्ट लेटर है उसको गलत envelope में रखने के हमारे पास तरीके कितने होंगे, ऑब्वियसली जीरो होगा, क्योंकि जब तीन अपने सही जगह पर आ गए हैं तो चौथा भी तो सही जगह पर आएगा, लेकिन हम उसको कहां रख रहे हैं, गलत तरीके, गलत envelope में रख रहे हैं, जिसके तरीके हमारे पास क्या होगा, जीरो।
अब इसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है, इसको हम पूरी तरह से सॉल्व करते हैं, देखते हैं आंसर क्या आता है। देखो फोर फैक्टोरियल तो हो गया twenty four minus one, four C one होता है फोर, उस फोर को इस टू से मल्टीप्लाई किया तो हो गया एट, ठीक है। फोर सी टू होता है हमारे पास सिक्स, ये हो गया सिक्स और ये हो गया जीरो, तो सी ये हो गया फोर्टीन, वन फिफ्टीन और ये हमारे पास आंसर क्या आया नाइन। तो बच्चों इस तरीके से हमने ये वाला डी पार्ट भी कर लिया। अब हमारे पास ई पार्ट पड़ा है। अब ई पार्ट में ऑब्वियसली पांच लेटर्स को पांच एड्रेस्ड इन्वलप में रखना है, so that all are in wrong envelopes. अब इसको हम कैसे करने वाले हैं, फिर सेम तरीका, सेम तरीकों को फॉलो करेंगे हम, ठीक है। अब हमारे पास ये ई है, ई तरीका इस्तेमाल करते हैं। ई तरीके में क्या कहा है, ई तरीके में ये है कि इस बार आपके पास एक दो तीन चार पाँच, ये letter one, letter two, letter three, letter four, letter five है और ये इनके कॉरस्पॉन्डिंग इन्वलप्स हैं। ये मैंने पांच इन्वलप्स बना दिए, नाम दे दिए E one, E two, E three, E four, E five. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो पांच लेटर्स हैं इनको इन पांच इन्वलप्स में रखने के हमारे पास टोटल तरीके क्या होगा, फाइव फैक्टोरियल, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स। अब इसके बाद हमारे तो ये निकालना है ना कि पांचों लेटर्स को पांचों इन्वलप्स में इस तरीके से डाला जाए कि हर लेटर अपने गलत इन्वलप में आए, हर लेटर गलत इन्वलप में रखा गया हो, ऐसे तरीके हमें निकालने हैं। तो टोटल अरेंजमेंट से में से हम कुछ चीज़ें माइनस करके ही वो चीज़ निकालेंगे। तो फाइव फैक्टोरियल का मतलब समझ में आ गया। इसमें हम करेंगे वन से माइनस, वन से माइनस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इन पांचों लेटर्स को इनके कॉरस्पॉन्डिंग पांचों इन्वलप्स में रखने का सिर्फ हमारे पास एक ही तरीका होगा। माइनस, अब हम क्या करते हैं, हम पांच लेटर में से एक लेटर चुनते हैं और उसको उसके करेक्ट इन्वलप में रखते हैं, जिसका तरीका एक ही होगा। और बाकी बचे कितने लेटर्स, चार लेटर्स, तो उनको उनके गलत इन्वलप्स में, मतलब उन चारों लेटर्स को रॉन्ग इन्वलप्स में रखने के हमारे पास तरीके क्या होंगे, ध्यान रखना। चार लेटर्स को रॉन्ग इन्वलप्स में रखने के तरीके हमारे पास कितने होते हैं, नौ। तो इसका मतलब यहां पर हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, नाइन से। ये समझ में आ गया होगा। अब ये हो चुका है। अब हम पांच लेटर्स में से दो लेटर्स चुनते हैं और उनको उनके करेक्ट इन्वलप में रख देते हैं, जिसका तरीका एक ही होगा, ठीक है। ध्यान रखना ये वन का मतलब है कि कितने सही तरीके हैं, कितने सही इन्वलप में रखे जा सकेंगे, एक ही होगा।
बाकी बचे कितने लेटर्स? तीन लेटर्स बचे ना। उन तीन लेटर्स को रॉन्ग इन्वेलप में रखने के हमारे पास तरीके कितने हैं? दो। तीन लेटर्स को तीन इन्वेलप्स में रॉन्ग तरीके से रखने के हमारे पास दो तरीके हैं, तो यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कर दो। समझ में आ गया होगा। अब माइनस, अब हम पांच में से तीन लेटर चुनते हैं, उनको उनके सही इन्वेलप में रखते हैं और बाकी बचे दो लेटर्स को रॉन्ग इन्वेलप में रखते हैं, जिसके तरीके हमारे पास कितने हैं? वन। तो यहाँ पर हम वन से क्या कर देंगे? माइनस। इसके बाद माइनस, अब पांच लेटर्स में से चार लेटर को चुनकर उनके सही इन्वेलप में रख देते हैं और बाकी बचा जो एक लेटर उसको रॉन्ग इन्वेलप में रखते हैं। तो ऑब्वियसली अगर चार लेटर सही जगह आए हैं तो पांचवा भी तो सही जगह आएगा। तो पांचवें लेटर को रॉन्ग इन्वेलप में रखने का हमारे पास तरीका क्या होगा? वो तरीका होगा जीरो। तो इसको जीरो से मल्टीप्लाई कर दो। सॉल्व करें। फाइव फैक्टोरियल होता है one twenty minus one, five C one हो गया फाइव, फाइव नाइन हो गया आपका फोर्टी फाइव, ठीक हो गया। यह है फाइव सी टू, इसका आंसर होता है टेन, टेन टू से कितना हो गया ट्वेंटी। फाइव सी थ्री ये भी होता है टेन, तो आप टेन को वन से मल्टीप्लाई, ये यहाँ पर माइनस वन नहीं है, ये गलती से माइनस वन लिखा गया हो। ये हमारे पास हो गया टेन और ये हमारे पास कितना आ रहा है ज़ीरो। ठीक है, आप इन सबको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा यहाँ पर फोर्टी फोर। तो आपके पास फोर्टी फोर वेज ऐसे हैं जिसमें पांच लेटर्स को पांच इन्वेलप्स में इस तरीके से रखे जा सकते हैं ताकि हर लेटर रॉन्ग इन्वेलप में आए। तो बच्चों इस तरीके से हमने जो ये टॉपिक स्टार्ट किया था, ये टॉपिक हमने यहाँ पर फिनिश कर लिया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी ठीक से। अगर आपको किसी स्टेप में कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसके अलावा जो मैंने Derangements वाला फॉर्मूला बताया था वो हर एक के लिए एप्लीकेबल है, हर किसी में आप अप्लाई करके आंसर यही आंसर निकाल सकते हो। आप खुद ट्राई करेंगे इसके लिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको यहाँ पर क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ के हर टाइप्स की प्रॉब्लम्स आसानी से मिल जाएंगी। Thank you so much.